अमारिकी राश्पती डोनाल्ड ट्रम्प अकसर्थ किसी ने किसी बात को लेकर चर्चा में रहते हैं। ये भी देखा जाता है कि वो विवादत चीजों को लेकर जादा ही सामने आते हैं। एक बार फिर ऐसा ही हुआ जब अमेरिका की राश्पती डुनाल्ड ट्रंप ने ट्विटर के खिलाफ नए नियम लाकर उसे बंद करने की धमकी दे दी। ट्विटर ने राश्पती के दो ट्वीट पर फैक्ट चेक चेतावने देने के बाद ट्रंप ने धमकी दी है। राश्पते खुद कंपनियों को वी नियमित या बंद नहीं कर सकती। ऐसा कोई भी कदम उठाने के लिए कॉंग्रिस द्वारा ही कारवाई की जा सकती है। संगीय संचार आयोग के प्रोध्यों की कम्पनियों को भी नियमन करने का अधिकार देने वाले एक प्रस्तावित कारेकारी आदेश को उनके प्रिशासन ने रद भी कर दिया है लेकिन इसके बावजूद भी ट्रम्प ट्वीटर पल छेतावने दिने से रुके नहीं ट्रम्प ने ट्वीट किया कम्पनी रूडिवादी आवाजे दबाने की कोशिश कर रही है हम ऐसा होने से पहले कड़े नियम बनाएंगे या इससे बंद कर देंगे उन्होंने फिर एक और ट्वीट किया और कहा कि बड़ी कारवाय की जाएगी ट्रम्प यहीं नहीं रुके और दे रात उन्होंने फिर ट्वीट किया टेक कम्पनी पूरी तरह से पागल होती जा रही है देखते रही है एक आने ट्वीट में राश्पती ने कहा कि ट्वीटर पूरी तरह से बोलने की आजादी का गला घोट रहा है और राश्पती के तौर पर में यह नहीं होने पुद्भार को ट्रम्प ने ट्वीटर जैसे सोशल मीडिया मंच को बंद करने की धमकी दे डाले अब अमेरिकी राश्पती और ट्वीटर के बीच ये जंग छीड़ी है जो क्या रंगलाती है वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा subscribe our channel and press the bell icon for more updates